सचिन पायलट जी अलग जा रहे हैं, कभी गहलोत साहब अलग जा रहे हैं, सब अपनी अपनी उसमें मस्ती में थे। जनता को तो किसी ने देखा ही नहीं यहाँ पर। पिछले पाँच साल से लगातार पेपर पे पेपर लीक हुआ जा रहा है, करोड़ों रुपए का गवर्नमेंट का नुकसान हो रहा है, यहाँ किसी को पता नहीं है। आपने आज अभी न्यूज़ देखी होगी, आपने ईडी के छापे पड़ रहे हैं, पता लग रहा है कि धीरे धीरे कौन कौन इसमें सम्मिलित थे। तो आप इस सरकार को तो गहलोत सरकार नहीं कह सकते, आप इसको यही कह सकते हैं कि होटल्स की सरकार है, सेवन स्टार की सरकार है। कि इस बार भारतीय जनता पार्टी सरकार आएगी और पूर्ण बहुमत के साथ आएगी और विकास होगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं HCN News, मैं हूं आप सभी के साथ रंजना उपाध्याय। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 सरगर्मी तेज है और इधर दोनों ही पार्टियां कांग्रेस और बीजेपी अपनी सत्ता में वापस आने के लिए पुरजोर कोशिश कर रही है। अशोक गहलोत अपनी कुर्सी बचा रहे हैं तो वहीं बीजेपी वापसी करने के लिए हर खेमे में अपना दमखम लगा रही है। इसी बीच राजस्थान के अलग-अलग इलाकों में HCN News जा रहा है, जमीनी हकीकत को जान रहा है। आज हमारे साथ कुछ वकील भी हैं और Jaipur की बात करें, राजस्थान की बात करें तो यहाँ जो हमारे साथ मौजूद है सीनियर वकील है, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर अधिवक्ता हैं रोहित गौतम जी। सबसे पहले तो ये जो Jaipur का इलाका हम मौजूद है, ये कौन सा इलाका है?
मानसरोवर।
मानसरोवर। आप राजस्थान से हैं?
जी, Jaipur से ही हूँ मैं।
और तमाम आप लोग भी राजस्थान से हैं?
यस।
आप राजस्थान से, आप भी राजस्थान से हैं? तो आप सभी वकील हैं, आप जमीनी हकीकत भी देख रहे हैं, राजस्थान की राजनीति को भी समझते हैं। सबसे पहला सवाल है, समीकरण क्या कहता है? एक तरफ अशोक गहलोत, कांग्रेस की सरकार, दूसरी तरफ बीजेपी, आप क्या कहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो पिछले पाँच साल जो सरकार चली है वो गहलोत सरकार नहीं चली, यहाँ चली है होटल्स की सरकार। साढ़े तीन साल इन्होंने सिर्फ अपने होटल्स में बिताए हैं, सेवन स्टार लग्जरी होटल्स में ये रहे हैं, पूरे विधायकों को लेकर आराम से रुकते थे और वहीं पर ही ये अपनी सरकार चलाते थे, क्योंकि सरकार का तो कोई महत्व ही नहीं था। क्योंकि कभी कौन इनके सचिन पायलट जी अलग जा रहे हैं, कभी गहलोत साहब अलग जा रहे हैं, सब अपनी अपनी उसमें मस्ती में थे। जनता को तो किसी ने देखा ही नहीं यहाँ पर, जनता की पीड़ा को कभी किसी ने समझा ही नहीं।
तो क्या जनता की पीड़ा की अगर बात की जाए तो कौन सी सरकार समझ रही है, कौन सी सरकार जनता के लिए सोच रही है?
देखिए, जनता जब सरकार को चुनती है तो वो इसलिए चुनती है कि उनका काम हो, विकास हो, प्रदेश का विकास हो, न्याय की व्यवस्था हो।
जी।
ठीक है, यहाँ तो ना विकास हुआ ना ही किसी प्रकार का कोई काम हुआ। तो आप इस सरकार को तो गहलोत सरकार नहीं कह सकते, आप इसको यही कह सकते हैं कि होटल्स की सरकार है, सेवन स्टार की सरकार है।
आप वरिष्ठ वकील हैं, आपने सुप्रीम कोर्ट में तमाम तरीके के मुद्दे को देखा है, अभी राजस्थान में आप मौजूद हैं, लेकिन सवाल मेरा आपसे ये है कि आप किस विधानसभा क्षेत्र से आते हैं और कहाँ, कैसे, कहाँ पे वोट करते हैं आप और कौन से मुद्दे पे करते हैं?
मेरा विधानसभा क्षेत्र जो है सिविल लाइन्स है, मैं गुजर की थड़ी पर रहता हूँ और मेरा जो वोट गया है वो जाता है विकास के लिए, काम के लिए।
जी।
ठीक है। और जैसा कि मुझे पता है कि पिछले पाँच सालों में कोई विकास हुआ नहीं है सरकार की। हाँ, ये उम्मीद है और लगभग आप मान लीजिए इसको कि विकास की लहर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के चेहरे पर चुनाव लड़ेंगे। इस बार भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ रही है और मेरा ये व्यक्तिगत मानना है कि इस बार भारतीय जनता पार्टी सरकार आएगी और पूर्ण बहुमत के साथ आएगी और विकास होगा।
कौन सी नीतियाँ आपको बीजेपी की तरफ से सही लग रही है जो आपको लग रहा है कि 2018 के बाद अशोक गहलोत सरकार नहीं कर पाई, कांग्रेस की सरकार नहीं कर पाई?
देखिए, मुद्दे बहुत सारे हैं, अगर आप एक एक सुनना चाहेंगे, समझना चाहेंगे, जनता सब समझती है आज की तारीख में, क्योंकि डेवलप हो चुके हैं और सोशल मीडिया का भी ट्रेंड है अभी, तो सारी न्यूज़ तो पता रहती है। आप गहलोत सरकार ने क्या किया आप ये बताइए।
अब जैसे अगर मैं आपको जिक्र करूं, मोबाइल फ़ोन फ्री में देना, बिजली की बात आ रही है, ये तमाम मुद्दे हैं जो अभी पुरजोर तरीके से कोशिश कर रही है कांग्रेस की आगे बढ़े।
मैडम, बात आप बिजली की कर रही हैं तो बिजली का बिल कब भरेगा आदमी? जब रोज़गार होगा उसके पास में, उसके घर पर बिजली होगी। आप समझ रही हैं, यहाँ रोज़गार ही नहीं है। पिछले पाँच साल से लगातार पेपर पे पेपर लीक हुआ जा रहा है, करोड़ों रुपए का गवर्नमेंट का नुकसान हो रहा है, यहाँ किसी को पता नहीं है। आपने आए अभी न्यूज़ देखी होगी आपने, ईडी के छापे पड़ रहे हैं, पता लग रहा है कि धीरे धीरे कौन कौन इसमें सम्मिलित थे। अब धीरे धीरे आपको और पता लग जाएगा आगे।
इस पे भी तो सवाल है कि जो केंद्र सरकार है या बीजेपी की सरकार है, ईडी का इस्तेमाल कर रही है, अलग-अलग तरीके से जो ईडी की छापेमारी की जा रही है उनके मंत्रिमंडल के लोगों पे, उनके बेटे जो प्रहलाद हैं उनके ऊपर, ये तमाम तरीके के शिकंजे कसे जा रहे हैं ताकि चुनाव में कांग्रेस वापसी ना कर पाए।
ऐसा है, अगर इनका ये मानना है कि केंद्रीय सरकार एजेंसी का, ईडी का दुरुपयोग कर रही है, चलिए मान लेते हैं, क्या सबूत भी वो बना के दे रही है उनको? सबूत आ रहे हैं तभी तो कार्रवाई हो रही है। पैसा कहाँ गया, किसके पास गया, कहाँ से आया, सब एक एक रिकॉर्ड है इनके पास में। और आने वाले टाइम में आप देखिएगा क्या होने वाला है।
वकील साहब, मैं ये समझना चाहती हूँ, आप देखेंगे कि 2018 के बाद से लेकर अब तक 2023 में एक कांग्रेस खेमे में ही आपसी मनमुटाव बहुत ज़्यादा है। एक तरफ गहलोत सरकार के गुट है तो दूसरी तरफ सचिन पायलट के गुट भी है। ये दोनों आपस में बहुत ज़्यादा इनमें मनमुटाव दिखता है, इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, चार साल तक इनमें मनमुटाव रहा, अब आने वाले पिछले छः महीनों में इनमें वापसी बहुत प्यार मोहब्बत हो चुकी है दोनों के बीच में। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, अगर जनता अगर नहीं संभली अभी, अगर जनता को समझ में नहीं आया, तो आप ये देखिएगा कि आने वाले फिर चार साल में ये गहलोत सरकार नहीं, ये होटल सरकार फिर आपको होटल में दिखाई देगी।
आप होटल सरकार लगातार कह रहे हैं, लेकिन इनका ये कहना है कि विकास हमने किया, रोजगार भत्ता हमने युवाओं को दिया, और पेपर लीक के मामले पे भी सवाल उठते हैं क्योंकि बीजेपी काफ़ी हावी रही है, तो वो कहते हैं कि पेपर लीक मामले में लगातार राजस्थान को बदनाम किया जा रहा है।
अगर पेपर लीक मामले में राजस्थान को बदनाम किया जा रहा है तो फिर ये कार्रवाइयाँ क्यों हो रही है, क्यों एफआईआर दर्ज हो रही है, क्यों वो भूपेंद्र सारण को पकड़ा गया था वहाँ पर? क्या ये सत्य नहीं है?
आप अरेस्ट भी तो करके लेके आए हैं उसको, तो कहीं ना कहीं लीक पॉलिसी आपकी सरकार से हुई है। क्यों आपके ये आरपीएससी के चेयरमैन गायब हुए थे, क्यों उनको हटाया गया, क्यों नए लेके आए गए? ये भी तो एक सवाल है।
इस बार बीजेपी ने तो कोई चेहरा ही नहीं रखा सर सीएम पद के लिए।
देखिए, एक कमल का चिन्ह ही काफ़ी है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में लड़ रहे हैं चुनाव, तो डिसाइड करेंगे कि कौन होता है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो ये हमारे साथ आप देख रहे थे कि साफ सीधी बात यहाँ कह दी गई राजस्थान की जनता के हिसाब से भी, और खुद आपने वरिष्ठ अधिवक्ता रोहित गौतम की भी बातें सुनी। आपको क्या लगता है, आप राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 को लेकर क्या सोच रहे हैं और किन मुद्दों पर आपकी राय क्या है, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। वीडियो जर्नलिस्ट नीतीश पाठक के साथ रंजना उपाध्याय, Jaipur.